आज हम Indian Banking Act 1949 के बारे में दिस्कस करेंगे कि Act कब हमारे देश में लागो हुआ इसके क्या क्या प्रावधान है क्यों आवशकता है इसकी पड़ी हो जानते हैं तब तब से पहले जानते हैं कि Act की शुरुवात कैसे हुई तो 1931 से पहले बैंको को कंट्रोल करने की दिशा में कोई विशेश कानून हमारे या नहीं था और यह कहें कि भारती विनेमा साध्य दिनियम 1881 थोड़े बहुत कंट्रोल के संदर में इस नियम में कोई विवस्ता ह हमारे या नहीं थी तो 1905 में जब बैंकों में संकट का समय था तो इनकी समर्थ था और दुरलबता ने यह सिद्द किया कि कोई ना कोई ऐसा अधिनियम होना चाहिए जो बैंक के संधर्व में हो तो 1913 में कंपनी अधिनियम पारित किया गया था जिसमें बैंकिंग कंपनियों को कंट्रोल और नियमन है तो कुछ विशेश अधिकार दिये गयते हैं परन्टू 1913 से 1917 के मद्धि बैंकिंग संकट के समय कंपनी अधिनियम 1913 में के गये कंपनी संबनित प्रावदान कुछ अधिक प्रभावशाले सिद्द नहीं हो सके अतर 1934 में र रिजर बैंक अधिनियम पारित किया गया किन्तु इस तती में कोई विशेश परिवर्तन देखने को नहीं मिला तो सन 1936 में जब भारती कंपनी अधिनियम में शंशुदन किया गया तब जाच समयती की कुछ शिफारिशों के तहत अधिनियम को इसमें शामिल किया गया है इ बैंकिंग विधान पारित किये जाने की आवशक्ता महसूस की ताकि बैंकों का संचालन नियमन और उनकी क्रियाओं को वैधानिक दायरे में लिया जा सके तो 19 तो भारती कंपनी अधिनियम 1936 में ही समय समय पर शंशुदन किये जाने लगे उसकी पश्यात 1944 में के बैंकिंग कंपनी की परिभाशा में निमने कप्रकार की चिंजिस किये गए जैसे प्रते संस्था को अपने नाम के आगे बैंक बैंकिंग या बैंकर शब्द का प्रयोग करना पड़ेगा और वह बैंकिंग कंपनी तभी मानी जाएगी चाहे वो बैंक चेक द्वारा वुक थापित किये गए यह बैंकिंग विकास, कुशल प्रभन, विवस्ता, विवेक पॉंड, विनियोग नीती आदी दोसर से युग तते हैं फिर इसकी पश्चात 1946 में सरकार ने पुरा ने जो विधेयक के स्तान पे नया विधेयक एक रखा जिसमें विवस्ता पिका सिमीती न पूल जो हमारे विधेयक थे उन्हें वापस से लिखा गया और मार्च 1948 में उसे सविधान सभा के पटल पे रखा गया सविधान सभा में 17 जन्वरी 1949 में इस विधेयक को भारित किया गया और 10 मार्च 1949 को इस पर ततकालिन गवर्नर जनरल ने अपने सिगनेचर किये और 16 मार्च 1949 को इसे बैंकिंग कमपनी अधिनियम के नाम से लागू किया यह तो मैंने एक शॉर्ट इसकी हिस्ट्री बताए गई है कि किस तरह से यह नियम आया अब जानते हैं कि क्या का ऐसे कारण थे कि बैंकिंग अधिनियम की आवशक तहां में पड़ी तो इसकी कहीं सारे रीजन थे इसमें से कुछ एक आदमे रीजन आपको बताना चाहूँगी इसमें सबसे पहला जो रीजन था कि कंटिनियस फैलियर ओफ बैंकिंग कि निरंतर इस हमारे देश में जो बैंकिंग संकट उत्पन हुआ था वहाँ पर बैंक जो है फेल होते जा रहे ते जनता का विश्वास उन बैंकों पर कम होता जा रहा था और इस कारण से बैंकिंग अधिनियम की हमें आवशक ता पड़ी फिर दूसरा जिजन जो देखा गया वो ये था कि अनिवन एक्सपेंशन ओफ बैंकिंग फैसिलिटीज की असंतुलित विकास होने के कारण बैंक फेल होते जा रहे थे और ये था कि शायद शहरों में तो इनका बहुत विकास हो रहा था परन्तु गाउन की अगर बात की जाए तो वहाँ पर बैंकिंग सुईदाओं का विकास ही न था तो अनिवन एक्सपेंशन के कारण भी नियम की अवशकता हुई और फिर एक रीजन ओर ये था कि रिजर्ब बैंक को ज़्यादा अधिकार दिये गए थे उस समय तो रिजर्ब बैंक को ज़्यादा अधिकार दिये जाने के कारण भी बैंकिंग अधिनियम की अवशकता पर फिर विभिन प्रकार के अधिनियम को संगटत रूप प्रस्टूत करने के चारण भी एक बैंकिंग अधिनियम जो है अलग रूप में आये अपने आप में इनने निम्न कारणों के कारण बैंकिंग अधिनियम की आवश्क्ता पड़ी फिर अब जानते हैं कि जो हमारे इसकी में फीचर्स क्या हैं इस एक्ट के तुकि बैंकिंग कमपनी अधिनियम 1949 के फीचर्स क्या क्या हो सकते हैं तो 1949 में इसे बैंकिंग कमपनी अधिनियम के नाम से पारित अला को किया गया लेकिन 1965 में इस अधिनियम का नाम बैंकिंग नियम अनदिनियम कर दिया गया जो आज भी इसको इसी नाम से जाना जाता है अब सेप्टेमबर 1965 में किये गए संशोधन के अंतरगत बैंकिंग कमपनी अधिनियम सहकारी बैंकों पर भी रागू कर दिया गया था फिर अगर 1968 को देखा जाए तो 1968 से इस अधिनियम में कुछ और इंपोर्टेंट शर्ण सुर्दन किये गए जिने सामुईक रूप से बैंकों पर सामाजिक ने अंतरना अधिनियम कहा जाता है फिर 1969 में 14 बड़े बैंकों का रास्ट्री करण किया गया और इसको वेधानिक मानिता प्राप्त करने तथा रास्ट्री गृत बैंकों की सफल संचालन के उद्देश से बैंकिंग कमपनी अधिनियम 1917 पारिद किया गया फिर प्रारम में ये अधिनियम जमु कश्मीर में कारेद सभी बैंकों पर लागू नहीं होता था किन्तु 1956 से ये देश के देश में कारेद सभी बैंकों पर लागू कर दिया गया फिर सेंटरल गौर्वर्मेंट के अवशक्ता पढ़ने पर ड्रिजर बैंक के लिखित आविदन पर इस अधिनियम के समस प्रावधान या कुछ प्रावधानों की क्रियानवति को अधिक से अधिक 60 डेज है तू इस तगित इसको कर सकती है फिर इस अधिनियम में कुल 56 डाराएं हैं पांच दालिका हैं और एक परिशस्ट है कुल डाराओं में से प्रथम 55 डाराएं व्यापरिक बैंक पर और अंतिम डारा है वसाकारी बैंक पर लागू होती है और इस अधिनियम को पांच भागों में बाटा गया है तो भारती कमपनी अधिनियम को बेंकिंग संस्ताओं से संबन्ति धारा है जिने बेंकिंग अधिनियम में शामिल नहीं किया है बेंकिंग संस्ताओं पर लागू है जैसे कोई भी कमपनी या साजेधारी जिसमें दस से अधिक व्यक्ति शामिल है कमपनी अधिनियम 1956 की धारा 4.1 के अकॉर्डिंग बैंकिंग व्यासाय के संचालन के लिए संगठित नहीं की जा सकती जब तक कि वह सारवजनिक कमपनी के रूप में तो ये तो बता है कि इस एक्टर की क्या-क्या में फीचर से फिर इसी एक्ट के अकॉर्डिंग कुछ डेफिनेशन दी गई है तो बैंकिंग कमपनी की क्या-के डेफिनेशन होती है तो इसमें अलग-अलग धाराओं के according अलग-अलग definition दी गई है तो मैं दो-तिन आपको बता देती हूँ तो सबसे पहले तो धारा पर आते हैं कि 5B और 5C को देखते हैं तो सबसे पहले 5B को देखते हैं 5B और C को Banking Adenium की धारा 5C के according एक banking company वह है जो भारत में banking व्यवसाय करें अब इसी में धारा 5B के according banking व्यवसाय की चचकी जा है तो इस धारा के according banking व्यवसाय से तात पर रिंड देना तथार विनियोजन के लिए जनता से निक्षे प्राप्त करना है जो मांग करने पर चेक, ड्राफ्ट या अन्य किसी प्रकार की आग्या द्वारा लोटाया जा सके अब इसी में एक धारा और आती है धारा 7C according ऐसी company को जो banking व्यवसाय करती हो अपने नाम के साथ bank, banker या banking शब्द का प्रयोग करना अनिवार है अन्य था यह banking व्यवसाय नहीं कर सकती है अतहा banking company वह company है जो भारती company अधिनियम 1956 की धारा 3C according इस्थापित की गई हो या केंद्रे सरकार द्वारा इस उद्देश्य के लिए नमंकित की गई हो या संसद में किसी विशेश अधिनियम के अंतरगत स्थापित की गई हो तो इस प्रकार की साज़ेधारी वह एकागी व्यापारिक banking व्यवसाय नहीं कर सकते तो यह तो वह कुछ definition जो धाराओ के अनुसारती अब हम आते हैं कि भारतिय बैंकिंग अधिनियम 1949 में क्या कितने इसकी मुख्य भाग कितने हैं यह जानते हैं तो इसकी मुख्य भाग में सबसे पहला भाग है उसमें आती है प्रारंबिक धारा है जो कि 1 से लेके 5A तक है फिर इसकी से केंटरी भाग में आता है banking company का व्यवसाय जो कि धारा 6 से लेकर 36A तक आती है फिर इसका भाग वही 2 है इसमें A, B, C विभाजित है तो सबसे पहले A को जाने तो A में आता है Control और Management जिसमें धारा हाती है 36A, 36AB फिर इसी के भाग 2B में आता है Banking कंपनियों के संबंद में क्या करिया कल आप कौन-कौन से निशेद होंगे यह धारा 36A और D में आती है फिर इसी के भाग 2C में आता है कि बैंकिंग के मामलों में बैंकिंग उपक्रमों के अरजन धारा 36A और E से 36A और E में जो फरवरी 1969 से प्रभावी की गई है फिर इसका भाग 3 आता है तो इसके भाग 3A में बैंकिंग कंपनियों के व्यवसाय का निलंबन और परी समापन धारा 36 से लेके 45 दगाता है फिर इसके भाग 3A में परी समापन कारेवाही को शीगरता से निप्टाने के लिए विशिश प्रभंद की धारा 45A से लेके 45X सक बीच में आते हैं फिर धारा साथ के अनुसार ऐसी कंपनी जो बैंकिंग व्यवसाय करती हो अपने नाम के साथ बैंक, बैंकर या बैंकिंग शब्द का प्रयोक करना आनिवारे हैं अनिता वह बैंकिंग व्यवसाय नहीं कर सकती है बैंकिंग कंपनी वह कंपनी है जो भारती कंपनी अधिनियम 1956 की धारा 3K कोर्डिंग इस्थापित की गई हो और केहनरी सरकार द्वारा इस उद्देश के लिए नामंकित की गई हो या संसत के किसे विशेश अधिनियम के अंतरगत इस्थापित की गई हो इस प्रकार साजेधारी व एकांकी व्यापरिक बैंकिंग व्यवसाय नहीं कर सकते हैं तो ये तो मैंने आपको बताया कि क्या अधीनियम था इसकी क्या विशेश्टाय थी इसकी अवशक्ताय क्यों पड़ी है और इस इस अधीनियम के कितने पार्ट थे है अब ये अपने आप में बहुत बड़ा चैप्टर है इसके बाद इसमें बैंकिंग के क्या क्या फंक्शन हो सकते हैं ये आते हैं अब इसके क्या क्या प्रोविजन हो सकते हैं ये इसके अंदर पूरा शामिल है तो इसकी प्रोविजन को नेक्स लेक्चर में हम देखेंगे